That was so cool.
कौन है
पीओके का मतलब है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। तुमने ऑक्यूपाई किया है, मालिक हम हैं।
तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आज रिलीज हो चुकी है बॉलीवुड के खिलाड़ी भैया Akshay kumar और Tiger Shroff की मच अवेटेड फिल्म Bade Miyan Chote Miyan. और दोस्तों इस फिल्म को आज अपने पहले दिन जिस तरह की शानदार ओपनिंग ऑल ओवर इंडिया से मिल रही है, उसके बाद यह कहा जा सकता है कि यह फिल्म इस साल की one of the biggest opener बनने वाली है। लेकिन दोस्तों इस फिल्म का कंपेरिजन हम करने वाले हैं इस साल रिलीज होने वाली सबसे बड़ी ओपनर यानी कि दोस्तों ऋतिक रोशन की एक्शन एडवेंचरस फिल्म फाइटर के first day box office collection से। और जानेंगे दोस्तों यहां पर कि फाइटर और Bade Miyan Chote Miyan में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर किस फिल्म ने मारी है बाजी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको फाइटर ज्यादा बेटर लगी या फिर Bade Miyan Chote Miyan. तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं फिल्म फाइटर के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों 26 जनवरी को रिलीज किया गया था। और दोस्तों ये फिल्म इस साल रिलीज होने वाली one of the most awaited film थी, जिसके लीड में दोस्तों आपको बॉलीवुड के ग्रीक गॉड ऋतिक रोशन के साथ साथ अनिल कपूर सर, दीपिका पादुकोण और कई सारे एक्टर्स नजर आए हैं। दोस्तों सिद्धार्थ आनंद जैसे बेहतरीन डायरेक्टर के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म का इंतजार ऑडियंस को काफी बेसब्री से था और यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल की one of the biggest opening 26 जनवरी को ली। अगर बात की जाए यहां पर इस फिल्म के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म को ऑल ओवर इंडिया में 4500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म 6000 स्क्रीन पर रिलीज की गई थी और इस फिल्म के सामने कोई भी बड़ी फिल्म नहीं थी। सुपरस्टार ऋतिक रोशन के बेहतरीन एक्शन और एक बेहतरीन देशभक्ति फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को अपने पहले ही दिन 23 करोड़ 70 लाख रुपए की ओपनिंग मिली, जो कि एक तरह से आज इस साल की सबसे बड़ी ओपनिंग है। वहीं दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म 36 करोड़ रुपए कमाने में कामयाब रही। ऋतिक रोशन की इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिले थे। वहीं दोस्तों क्रिटिक्स ने भी इस फिल्म को अच्छी रेटिंग्स दी थी। यही वजह है दोस्तों कि सिर्फ चार ही दिनों में ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर चुकी थी, जबकि दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म लगभग 150 करोड़ रुपए से ज्यादा कमा चुकी थी। दोस्तों बता दें आपको कि ऋतिक रोशन की इस फिल्म का life time total Indian box office पर 210 करोड़ का है और दुनिया भर में 300 करोड़ से ज्यादा का है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर सुपरस्टार Akshay kumar और Tiger Shroff की much awaited action thriller film Bade Miyan Chote Miyan के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Bade Miyan Chote Miyan एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिसे कि डायरेक्ट किया है अली अब्बास जफर ने। और अली अब्बास जफर भी दोस्तों इससे पहले इंडियन सिनेमा को कई सारी ब्लॉकबस्टर फिल्में दे चुके हैं। लगभग 300 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली इस फिल्म को ऑल ओवर इंडिया में लगभग 3500 स्क्रीन पर इंडिया में और लगभग 5000 स्क्रीन पर दुनिया भर में रिलीज किया गया, जिसका इंतजार ऑडियंस को काफी बेसब्री से था।
दोस्तों आज ईद के मौके पर रिलीज होने वाली इस फिल्म को भी अपने पहले ही दिन ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आया। और दोस्तों इस फिल्म ने साढ़े सात करोड़ रुपए तो सिर्फ एडवांस में ही कमा लिए थे, लेकिन दोस्तों आज मॉर्निंग से ही इस फिल्म को लेकर ऑडियंस के बीच में जो क्रेज देखने को मिला वो भी दोस्तों एक अलग ही लेवल का रहा, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के आज मॉर्निंग से ही लगभग थर्टी परसेंट से ज्यादा शो हाउसफुल रहे। सुपरस्टार Akshay kumar के धमाकेदार एक्शन, टाइगर्स के साथ उनका ब्रोमांस और इस फिल्म की कहानी ऑडियंस को पसंद आ रही है। यही वजह है कि ये फिल्म आज मॉर्निंग से ही पैंतीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी लेकर ओपन हुई। आफ्टरनून और इवनिंग की ऑक्यूपेंसी में भी काफी अच्छा ट्रेंड देखने को मिला। Akshay kumar की इस फिल्म को ऑडियंस और क्रिटिक्स दोनों की ही तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिलते हुए नजर आ रहे हैं और यही वजह है कि यह फिल्म आज अपने पहले ही दिन all India gross box office पर जहां तीस करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म इस साल रिलीज होने वाली बॉलीवुड की सबसे बड़ी ओपनर बन रही है और ऋतिक रोशन की फिल्म फाइटर के ओपनिंग डे कलेक्शंस को पीछे कर रही है। तो वहीं दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर भी इस फिल्म को आज अपने पहले दिन काफी अच्छी ओपनिंग मिलती हुई नजर आ रही है। यह फिल्म दोस्तों ओवरसीज में भी आज अपने पहले ही दिन पचास करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म ने बॉलीवुड में Akshay kumar और दो हज़ार चौबीस की सबसे बड़ी ओपनर बन चुकी है। दोस्तों बताते चले आपको कि ऋतिक रोशन की फिल्म का बजट भी लगभग ढाई सौ करोड़ रुपए का था और यहां पर Bade Miyan Chote Miyan का बजट भी तीन सौ करोड़ रुपए का है। ऐसे में दोस्तों दोनों ही फिल्में एक्शन थ्रिलर फिल्में तो है, लेकिन दोस्तों दोनों ही फिल्मों को ऑडियंस की तरफ से ओपनिंग काफी अच्छी मिली है। अब देखना यही है दोस्तों कि जिस तरह से फाइटर ने चार दिनों में सौ करोड़ और अपने लाइफ टाइम में दो सौ दस करोड़ रुपए कमाए थे, क्या Bade Miyan Chote Miyan भी अपने लाइफ टाइम में दो सौ से ज्यादा करोड़ की कमाई कर पाती है या नहीं? आपको दोस्तों इन दोनों ही फिल्मों में कौन सी फिल्म ज्यादा अच्छी लगी, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।